आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे मुलायम सिंह यादव की Biography के बारे में। इनके जीवन के बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देखेंगे और मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश से आप रहते हैं या भारत में रहते हैं तो इस तरह के नेताओं के बारे में आप लोगों को थोड़ी बहुत जानकारी तो होनी चाहिए। इनके बैकग्राउंड के बारे में आप लोगों को मालूम होना चाहिए और आप सभी लोग भली भांति जानते भी होंगे कि इनके समय सपा चार से पांच राज्यों में चुनाव लड़ा करती थी। ये राजनीति के क्षेत्र में आप देख, देखिए कि इनकी अच्छी पकड़ हुआ करती थी और केंद्र में भी आप देखेंगे कि सत्ता परिवर्तन, किसी को प्रधानमंत्री बनाना, किसी को प्रधानमंत्री पद से हटाना, इनका भी काफी योगदान रहा करता था। लेकिन आप देखते हैं कि इनके हाथ से सत्ता निकलने के बाद, सपा की बागडोर निकलने के बाद क्या हश्र हुआ सपा का, आप सभी लोग बेहतर जानते हैं। आप जानते हैं कि 2014 का लोकसभा चुनाव देख लीजिए, 2017 का विधानसभा चुनाव देख लीजिए, 2019 का लोकसभा चुनाव देखिए, बहुत बुरा प्रदर्शन रहा है इनका। समझ रहे हैं आप लोग। और उत्तर प्रदेश में आप देखते होंगे, आपको ये दिखाई देगा उत्तर प्रदेश, इसकी राजधानी आप देखेंगे लखनऊ है। और आप सभी को मालूम होगा कि यहाँ विधानसभा सीटें 403 देखने को मिलेगी, विधान परिषद सीटें आपकी 100 देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीटें आपको 31 देखने को मिलेगी और लोकसभा सीटें आपको 80 देखने को मिलेगी। और इसीलिए आप देखते हैं कि हमेशा इस उत्तर प्रदेश की राजनीति गरमाई रहती है। उत्तर प्रदेश ने कई प्रधानमंत्री भी दिए हुए हैं। मोदी जी को देख लीजिए, बनारस से आप देखते हैं कि 2014 में भी लोकसभा सदस्य थे, अभी भी आप देखते हैं 2019 में भी लोकसभा सदस्य चुने गए वहीं से। तो आप समझ सकते हैं कितना मतलब एक लिए महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश राज्य। और ऐसा माना जाता है कि उत्तर प्रदेश और बिहार जिसने जीत लिया उसने केंद्र में सरकार बनाने के काबिल वो लगभग हो जाता है। आप समझ रहे हैं, ये हाल है। तो चलिए, हम लोगों ने पिछली क्लास में आपने देखा योगी आदित्यनाथ के बारे में देखा था, आज हम लोग मुलायम सिंह यादव के बारे में देख लेते हैं। आगे हम लोग अखिलेश हों, मायावती हों, इस तरह के उत्तर प्रदेश के जो भी अच्छे नेता हैं उन सब के बारे में हम लोग देखते रहेंगे। ठीक है, तो देख लीजिए ये इनकी फोटो है, पिक्चर। और इनके पूरे नाम की बात करें तो मुलायम सिंह यादव इनका पूरा नाम है। एक बात और आप लोगों को बोल दूं कि देखिए, हम लोग पर्सनल इन्हें नहीं जानते, कहीं जानकारी किताबों से मिलती है, कहीं आप देखते हैं कि गूगल से निकाल के आप लोगों के सामने रखता हूं। अगर इसमें कोई गलती हो जाती है तो उसे आप लोगों को सुधार दिया करिएगा।
समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि ये पर्सनल आप हो सकता है कि इन्हें पर्सनल जानते हो, लेकिन हम लोग ऐसा नहीं है। इनके उपनाम की बात करें तो आप सभी को मालूम है कि इनका उपनाम धरती पुत्र के नाम से भी बुलाया जाता है और नेताजी के नाम से भी उन्हें बुलाया जाता है। लिटिल नेपोलियन के नाम से भी आप लोग इन्हें जानते हैं। इनके जन्मदिन की बात करें तो आप देखेंगे कि 22 नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस को इनका जन्म होता है, यानी कि आज़ादी के पहले। इनके पिता की बात करें तो सुघर सिंह यादव इनके पिता का नाम था और माता का नाम बात करें तो मूर्ति देवी इनकी माता थी। और आप सभी को यह भी मालूम होना चाहिए कि इनका जन्म स्थान है सैफई, जो इटावा उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और इनकी योग्यता की बात करें, शिक्षा की बात करें तो ये पढ़-, पढ़े लिखे भी काफ़ी थे। और राजनीति से आप सोचिए इन्होंने बीए और एमए की, तो इसलिए और राजनीति में पकड़ हो जाती है। तो बीए इन्होंने राजनीति शास्त्र से की थी और एमए भी इन्होंने राजनीति शास्त्र से की थी। और इनके पारिवारिक जीवन की बात करें तो इन्होंने आप जानते हैं कि दो शादियां की, पहली तो Malti Devi थी और दूसरी आप जानते हैं कि Sadhana Gupta, ठीक है। इनके दो बच्चे भी हैं, एक आप जानते हैं कि Akhilesh Yadav जो यहाँ के मुख्यमंत्री भी बने थे उत्तर प्रदेश के, और दूसरे हैं प्रतीक, Prateek Yadav. इनके दो बेटे हैं। इनकी पार्टी को भी आप जानते हैं कि समाजवादी_पार्टी से ये अभी जुड़े हुए हैं। वैसे तो इन्होंने कई पार्टियां बदलते रहे, लोक दल में रहे कभी, ठीक है, तो उसके बारे में भी आगे हम बात कर लेंगे, लेकिन अभी आप याद रखिए। इनके शौक की बात करें तो आप जानते हैं कि पुस्तकें पढ़ना, संगीत सुनना और कुश्ती करना, क्योंकि ये पहलवान भी रहे हैं, तो इनके ये शौक हैं। और पसंदीदा राजनेता की बात करें तो राम मनोहर लोहिया, और ये ऐसा कहते भी हैं कि इनकी जो पार्टी की विचारधारा है ये राम मनोहर लोहिया की विचारधारा पर चलती है, तो ये भी आप लोग याद रखिए। सबसे महत्वपूर्ण अगर कुछ है तो इनकी राजनीतिक यात्रा का, तो आप देखेंगे कि लोग राजनीति की युवा अवस्था में ही एक तरह से शुरू कर देते हैं, तो इन्होंने भी वही किया। उन्नीस सौ चौवन में आप देखेंगे कि आज़ादी के बाद जब वो, वो पंद्रह वर्ष के थे तब इन्होंने महान समाजवादी नेता आप देखेंगे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के आहन व नहर रेट आंदोलन में भाग लिया और पहली बार ये जेल जाते हैं, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे कि इनकी, इनकी जो राजनीतिक सफर है इसका श्रेय उनके राजनीतिक गुरु नत्थू सिंह को जाता है, क्योंकि आप देखेंगे कि जो नत्थू सिंह की परंपरागत विधानसभा क्षेत्र था जसवंत नगर, यहाँ से इन्होंने अपनी राजनीतिक सफर की शुरुआत करते हैं, यानी कि पहली बार ये आप यहाँ से विधायक चुने जाते हैं। यह है उन्नीस सौ सड़सठ की बात। उन्नीस सौ सड़सठ में आप देखेंगे वह उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदस्य चुने जाते हैं। अगर आपसे पूछे कि मुलायम सिंह यादव पहली बार विधायक कब बने थे? तो आपको याद रखना चाहिए उन्नीस सौ सड़सठ में, और ये थी इनकी जसवंत नगर विधानसभा से, ठीक है। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ सतहत्तर में वह पहली बार उत्तर प्रदेश के राज्य मंत्री बनते हैं। और आप देखेंगे उन्नीस सौ अस्सी में वह लोक दल के अध्यक्ष बनते हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ पचासी तक उन्होंने उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में विपक्ष के नेता के रूप में पद संभाला। विधान परिषद की बात कर रहा हूं, ठीक है, क्योंकि विधानसभा भी है उत्तर प्रदेश में और विधान परिषद भी है। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी में वह पहली बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं। कब? उन्नीस सौ नवासी में। फिर आप उन्नीस सौ नब्बे में देखेंगे वह चंद्रशेखर पार्टी की, की पार्टी जनता दल समाजवादी में शामिल हो जाते हैं। फिर उन्नीस सौ बानवे में आप देखेंगे उन्होंने समाजवादी_पार्टी सोशलिस्ट की स्थापना की। तो जो आज समाजवादी_पार्टी आप देखते हैं ना, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे में वो दूसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं और उन्नीस सौ छियानवे में वह मैनपुरी क्षेत्र से ग्यारहवीं लोकसभा के सदस्य चुने जाते हैं। कब? उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार, ठीक है। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने दो लोकसभा सीटें संभाली, एक तो संभल थी और दूसरी कन्नौज थी, ठीक है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एक व्यक्ति दो से एक या दो तीन पर भी चुनाव लड़ सकता है, समझ गए आप लोग। लेकिन क्या होता है कि उसके आगे उसे एक ही सीट अपने पास रखनी होती है, बाकी सीटें छोड़नी पड़ती है। अधिकतर लोग इसलिए चुनाव लड़ते हैं दो से तीन सीटों पर कि वो अगर हार गए, एक सीट से हार जाते हैं तो दूसरे पे कम से कम दूसरी पर तो उसकी सुरक्षित रहेगी, ठीक है। तो इसलिए भी अपने एक तरह से संभल कर। उन्नीस सौ निन्यानवे में आप देखते हैं कि वह संयुक्त मोर्चा गठबंधन सरकार के अंतर्गत भारत की रक्षा मंत्री बनते हैं और माना जाता है कि इनका रक्षा मंत्री का जो भी कार्यकाल रहा है काफी सफल माना जाता है, ठीक है। फिर आप देखेंगे दो हज़ार तीन में वह तीसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनते हैं और दो हज़ार चार में उन्होंने एक लाख तिरासी हजार आठ सौ निन्यानवे वोटों के अंतर से गन्नौर विधानसभा सीट पर जीत दर्ज की। और याद रखिए विधानसभा सीट की बात कर रहा हूं, ये अब तक की सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड माना जाता है। आ, आप समझ सकते हैं कि सौ परसेंट में से अधिकतर वोट इन्हीं को मिले हुए थे, तो आप समझ सकते हैं कि इनकी कितनी पकड़ रही होगी। और इतनी देखिए लोकसभा चुनाव में इस तरह की जीत होना, मतलब इतने वोटों से जीतना आसान सी बात है, नॉर्मल सी बात है, लेकिन विधानसभा सीटों में आप जानते हैं बहुत बड़ी बात होती है।
2004 में देखते हैं आप लोग कि उन्होंने मैनपुरी क्षेत्र से लोकसभा चुनाव लड़ा और जीता भी है। फिर आप देखेंगे 2009 की बात आती है, 2004 में भी वो मैनपुरी से चुनाव जीतते हैं और 2009 में भी वो मैनपुरी निर्वाचन क्षेत्र से 15वीं लोकसभा चुनाव में चुनाव लड़ते भी हैं और जीतते भी हैं। फिर आप देखेंगे 2014 में उन्होंने सोलहवीं विधान सोलहवीं लोकसभा चुनाव के दौरान दो सीटों पर चुनाव लड़ा लोकसभा का, एक तो थी आजमगढ़ और दूसरी थी मैनपुरी। और आप देखेंगे दोनों सीटें उन्होंने जीत दर्ज की। यानी कि आप देखेंगे कि पिछली बार भी उन्होंने दो, दो एक तरह से आप समझ सकते हैं कि सीटों से चुनाव लड़ा लोकसभा, दोनों जीती। और इस बार भी आप देखेंगे कि दो सीटों से चुनाव लड़ते हैं। जब आप देखते हैं कि प्रधानमंत्री साहब की काफ़ी लहर चल रही थी मोदी की, उसके बाद भी अपनी दोनों सीटों को निकाल ले जाते हैं। 2014 में आप देखेंगे श्रम और सलाहकार समिति गृह मंत्रालय की स्थायी समिति के सदस्य बनते हैं। और 2019 में भी आप देखेंगे कि मैनपुरी क्षेत्र से लोकसभा चुनाव इन्होंने लड़ा भी है और जीता भी है। तो आप कह सकते हैं कि राजनीति के क्षेत्र में काफ़ी इन्हें सफलता मिली हुई है लगभग। और इनकी राजनीतिक जीवन में अगर इन्हें के जेल जाने की बात करें तो आप जानते हैं कि अगर आप राजनीति के क्षेत्र में हैं तो आपको ये भी संघर्ष करना पड़ता है। तो 9 बार लगभग ये जेल भी गए हुए हैं, ठीक है। और जो आपातकाल लगाया गया था इंदिरा गांधी के समय, उस समय भी इन्होंने जेल की हवा खाई हुई थी। कुछ इन्हें सम्मान भी, पुरस्कार भी मिले हुए हैं, इन्हें भी देख लीजिए। तो 28 मई 2012 को लंदन में अंतर्राष्ट्रीय जूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और भारत के जो पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, चरण सिंह थे, इन्होंने लिटिल नेपोलियन कहा है। किन्हें? मुलायम सिंह यादव को, ठीक है। इनकी कुछ पुस्तकें भी इन पर लिखी गई हैं, बुक्स भी। तो मुलायम सिंह यादव चिंतन और विचार का, जिसमें आप देखेंगे अशोक कुमार शर्मा ने संपादित किया था। और एक है इनकी अतिरिक्त राम सिंह और अंशुमान यादव द्वारा लिखी गई पुस्तक मुलायम सिंह ए पॉलिटिकल Biography, अब उनकी प्रमाणिक जीवनी भी है, ठीक है, इसके बारे में भी याद रखिए। और लखनऊ की पत्रकार डॉक्टर नूतन ठाकुर ने भी मुलायम सिंह के सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक महत्व को रेखांकित करते हुए एक पुस्तक लिखने का काम भी किया है, ठीक है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि इनसे विवाद भी काफी जुड़े रहे हैं, विवादों से, समझ रहे हैं आप लोग, विवादों से भी इनका काफी नाता रहा है। किनका? मुलायम सिंह यादव का।
तो एक तो आप देखते हैं कि 2012 में जो दिल्ली में गैंग रेप हुआ था, इन पर भी इन्होंने काफ़ी बयान दिया हुआ था। क्या कहा था इनने? दिल्ली गैंग रेप बलात्कार की घटना के बाद मुलायम सिंह यादव ने एक विवादास्पद बयान दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि लड़के हैं, गलती हो जाती है। तब आप देखते हैं कि काफ़ी इनकी आलोचना भी की गई थी। तो ये इनसे विवाद भी जुड़े हुए हैं, समझ रहे हैं। एक और आपने देखा होगा कि बलात्कार मामले के दौरान मुलायम सिंह ने फिर से एक विवादास्पद बयान दिया, जिसमें संयुक्त महा राष्ट्र महासचिव वान की मून ने जवाब दिया कि हम खारिज करते हैं कि उनके बयानों को और ऐसे विध्वंसक रवैये के लिए हम लड़कों को ही जिम्मेदार मानते हैं। तब भी इनकी आप देखिए काफ़ी आलोचना की गई थी। 2014 में आप देखेंगे, 2014 में उत्तर प्रदेश के मुजफ्फर मुजफ्फरनगर दंगों की आग अभी शांत भी नहीं हुई थी कि मुलायम सिंह यादव ने एक सामूहिक कार्यक्रम का आयोजन किया और जिसके कारण मुलायम सिंह को मीडिया में कड़ी आलोचना का सामना भी करना पड़ा। और 2015 में आप देखेंगे, 2015 में भी आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश की स्थित कुल पहर अदालत के न्यायिक मजिस्ट्रेट ने मुलायम सिंह यादव के खिलाफ समन भेजे भेजते हुए बुलाया, जिसमें मुलायम सिंह के द्वारा सामूहिक बलात्कारों को अव्यवहारिक बताया गया था। तो इस समय भी इनकी आलोचना काफी हुई थी। और अयोध्या गोलीकांड में भी इनका एक तरह से आप कहिए इनका नाम जोड़ा जाता है उससे, ठीक है। जो आपने देखा होगा कार सेवकों पर गोली चलाने का आरोप था, उसमें भी इनका नाम जोड़ते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। देखिए, किसी की ज़िंदगी के बारे में सब कुछ कवर कर पाना बड़ा मुश्किल होता है, इसलिए एक स्मार्ट गिरी यही होती है कि उनके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लें कि इनकी राजनीतिक सफ़र किस तरह रहा है। अधिकतर लोग क्या करते हैं कि राजनीतिक सफ़र ही देखते हैं कि इनकी किस तरह से सफलताएं मिली और इनका जीवन कहाँ इन, इनकी मतलब इनका जन्म हुआ, समझ। तो ये सब के बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। चलिए तो आगे हम लोग मिलते हैं एक नई Biography के साथ, तब तक आप लोग देखते रहिएगा।